Now question 3 देखिए, which of the following statements is not true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी ट्रू नहीं है ये हमें बताना है। अब मैं आपके लिए स्टेटमेंट्स पढ़ रहा हूं, आप सैंपल पेपर के अंदर पढ़ेंगे। पहली कंडीशन क्या दे रखी है, a number of secants can be drawn at any point on the circle. हमारे पास एक circle है और उसके किसी भी एक पॉइंट से आपका नंबर ऑफ secants को ड्रा किया जा सकता है। जरा समझ लेते हैं। पहली कंडीशन, कोई पॉइंट है आपका, ये circle, इस circle पे ये पॉइंट है, यहां एक secant बना सकता हूं, यहां पे एक secant बना सकता हूं, यहां पे एक secant बना सकता हूं, यहां पे एक secant बना सकता हूं। यानी आप ध्यान से देखें तो मैंने एक पॉइंट से कितने सारे secants बना दी है यहां पर। तो आप ये सही कह रहा है, a number of secants can be drawn from the any point on the circle. कोई भी एक पॉइंट ले लो, उससे नंबर ऑफ secants यहां पे ड्रा की जा सकती हैं। That means पहले वाला जो ऑप्शन है वो तो ट्रू है। बी वाला क्या कह रहा है जरा सुनिए, only one tangent can be drawn at any point on a circle. आप circle पर कोई एक पॉइंट ले रहे हैं, मान लो circle पे हम यहां एक पॉइंट ले रहे हैं, तो इस पॉइंट से तो आप क्या है एक ही tangent ड्रा कर पाओगे। वैसे तो आप circle पे यहां ले लो तो एक tangent बना सकते हो, यहां ले लो तो एक tangent बना सकते हो, बट एक पॉइंट पर केवल एक ही tangent बनाई जा सकती है। तो ये बात भी सही होगी, that means this is also true. अब जरा सी वाली बात सुन लेते हैं, वो क्या कह रहा है। A chord is a line segment joining two points on the circle. एक chord जो है वो एक लाइन सेगमेंट होती है जो circle के दो पॉइंट्स को ज्वाइन करती है। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं a chord is a line segment, let's say this is AB। तो जो chord है वो एक लाइन सेगमेंट है जो circle के दो पॉइंट्स को ज्वाइन कर रही है। तो डेफिनेटली ये बात भी ट्रू है आपका। डी को जरा हम कह देते हैं, क्या कह रहा है वो, from a point inside a circle only two tangents can be drawn. अब देखो जरा क्या कह रहा है कि circle के अंदर एक पॉइंट है और उससे केवल एक tangent ड्रा की जा सकती है। पहली बात तो इस पॉइंट से जब आप लाइन पास करवाओगे ना, वो या तो secant या chord होगी, अंदर जब पॉइंट है तो उस पर तो tangent बनाई ही नहीं जा सकती। tangent बनती है आउटर लेयर पर, जो भी पॉइंट है उन पर आप tangent बना सकते हो, बट circle के अंदर तो tangent नहीं बना सकते। तो यही जो वाला पार्ट है वो not true है, यानी क्वेश्चन का आंसर यही है, क्योंकि क्वेश्चन तो यही पूछ रहा है ना कि चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट आपकी not true है, that is option D. इसको आप यहां पे टिक करेंगे।